दोस्तों, अगर आपने भी बिहार बोर्ड से मैट्रिक की परीक्षा 2023 में पास किए हैं और matric pass scholarship 2023 के लिए अपना फॉर्म फिलअप किए हुए हैं तो मुख्यमंत्री बालक बालिका माध्यमिक प्रोत्साहन योजना 2023 के तरफ से एक बहुत ही बड़ी अपडेट निकलकर सामने आ रही है। मुख्यमंत्री बालक बालिका माध्यमिक प्रोत्साहन योजना द्वारा एक न्यू लिस्ट जारी किया गया है, जिस लिस्ट में अगर आपका नाम होगा तो आपको जो है बहुत जल्द matric pass scholarship 2023 के तहत फर्स्ट डिवीजन से जो स्टूडेंट टेंथ का एग्जाम पास हुए हैं उनको दस हजार रुपये की राशि दी जाएगी। और जो student S C S T caste category से आते हैं और वे सेकेंड डिवीजन से भी टेंथ का एग्जाम पास किए हैं तो उन्हें आठ हजार रुपये की राशि दी जाएगी। तो किस प्रकार से आपको उस लिस्ट को डाउनलोड करना है और कैसे उस लिस्ट में आपको अपना नाम चेक करना है, जिसकी complete process step by step हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। तो वीडियो को कहीं से भी स्किप नहीं कीजिएगा, इस वीडियो को आप शुरू से अंत तक जरूर देखिएगा। और वीडियो अगर आपको पसंद आए तो इसे लाइक जरूर कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि जो भी इस प्रकार की अपडेट होगी वो सबसे पहले आप तक पहुंचती रहेगी। तो चलिए हम बिना देरी के आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, आपको उस लिस्ट में अपना नाम चेक करने के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल या लैपटॉप में गूगल को ओपन करना होगा। उसके बाद यहाँ पर आपको सर्च बार में सर्च करना होगा मेधा सॉफ्ट। तो जैसे ही आप मेधा सॉफ्ट लिखकर सर्च करेंगे आपके सामने कुछ इस प्रकार से एक न्यू इंटरफेस होगा और यहाँ पर जो सबसे पहले नंबर पर मेधा सॉफ्ट का लिंक मिलेगा, इस वाले लिंक पर आपको क्लिक करना होगा। इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे आप मेधा सॉफ्ट के ऑफिशियल पोर्टल पर रिडायरेक्ट हो जाएंगे। इस वेबसाइट का लिंक हम इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दिए हैं, वहां से भी आप डायरेक्ट इस वेबसाइट पर आ सकते हैं। इस वेबसाइट पर आने के बाद यहाँ पर आपको नीचे को स्क्रॉल करके नीचे आना होगा। नीचे आइएगा तो यहाँ पर आपको मुख्यमंत्री बालक बालिका टेंथ पास प्रोत्साहन योजना वाले सेक्शन में एक लिंक मिलेगा अप्लाई फॉर ऑनलाइन 2023 का, इस वाले लिंक पर क्लिक करना होगा। इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने एक न्यू पेज ओपन होगा और यहाँ पर दोस्तों आपको उस लिस्ट में अपना नाम चेक करने के लिए सबसे पहले आपको नीचे को स्क्रॉल करके नीचे आ जाना होगा। नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको एक लिंक मिलेगा list of student ready for payment का, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने एक न्यू पेज ओपन होगा और यहाँ पर आप आएंगे तो देख सकते हैं बताया गया है please check your bank account details before payment, यानी कि आपको पेमेंट होने से पहले आपको एक बार अपने बैंक डिटेल्स को चेक करना है। तो यहाँ पर तो अभी आप लोगों का बैंक वेरिफिकेशन हुआ नहीं है, जैसे ही आप लोगों का बैंक वेरिफिकेशन होगा उसके बाद यहाँ पर आपको एक बार फिर से आकर के यहाँ पर आपको अपना बैंक डिटेल्स की जानकारी चेक कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे तो नोट में बताया गया है कृपया पाँच बजे से पहले अपने द्वारा दिए गए खाता और आधार विवरण की पुनः जांच कर ले, यानी कि यहाँ पर साफ तौर पे बताया गया है कि आप जो भी डिटेल्स डाले हुए हैं रजिस्ट्रेशन करते समय और फाइनल सबमिट करते समय उस डिटेल्स को आपको एक बार अच्छे तरीके से मिलान कर लेना है इस वेबसाइट पर आकर के।
उसके बाद यहाँ पर आप नीचे में देखेंगे तो बताया गया है, सत्यापन के बाद छात्रों की आंशिक सूची जिनका स्टेटस रेडी फॉर पेमेंट है, कृपया अपने डिटेल्स को वेरीफाई करें और कोई चेंज होने पर ईमेल करें या दिए गए लिंक पर अपना बैंक पासबुक, आधार कार्ड और सर्टिफिकेट अपलोड करें। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो एक लिंक भी दिया गया है। तो देखिए यहाँ पर आप इस लिस्ट में अपना नाम चेक कर लेते हैं। उसके बाद अगर आपका कुछ भी गलत है उसमें से, तो उस केस में आपको इस लिंक पर क्लिक करके आपको विभाग को ये जानकारी देना होगा कि हमारा ये डिटेल्स गलत है। और अगर आप ये जानकारी विभाग को दे देते हैं कि हमारा जो डिटेल्स है ये गलत है, तो विभाग द्वारा आपका जो भी डिटेल्स गलत होगा उसको सुधार कर दिया जाएगा। अब बात आती है कि यहाँ पर आप अपना नाम कैसे चेक करेंगे, तो उसके लिए यहाँ पर आपको अपने डिस्ट्रिक्ट का नाम सिलेक्ट करना होगा। तो इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करके यहाँ पर आप अपने डिस्ट्रिक्ट का नाम सिलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा कॉलेज का, तो इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करके और यहाँ से आप जिस भी स्कूल में टेंथ में पढ़ाई कर रहे थे उस स्कूल का नाम सेलेक्ट करना होगा। तो यहाँ से आप अपने स्कूल का नाम सिलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा जेंडर का, तो इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करके और यहाँ से आप अपना जेंडर सेलेक्ट कर लीजिएगा। अगर आप मेल है तो मेल वाले ऑप्शन को सिलेक्ट रहने दीजिएगा, अगर आप फीमेल है तो फीमेल वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर लिस्ट नंबर ऑटोमेटिक सिलेक्ट रहेगा रेडी फॉर पेमेंट का। और यहाँ पर आप चाहे तो अपना रजिस्ट्रेशन नंबर भी डाल करके अपना नाम इस लिस्ट में चेक कर सकते हैं। लेकिन हम यहाँ पर इस स्कूल में जितने भी स्टूडेंट है उस सभी का लिस्ट एक बार में निकालना चाहते हैं, तो उसके लिए यहाँ पर हम स्कूल का नाम ही सिलेक्ट करके सर्च करेंगे। अगर आप चाहे तो अपना रजिस्ट्रेशन नंबर भी डाल करके यहाँ से व्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करके और अपना नाम इस लिस्ट में देख सकते हैं। तो चलिए हम यहाँ पे सारा डिटेल्स सेलेक्ट कर लिए हैं। उसके बाद यहाँ पर जो सर्च का ऑप्शन मिल रहा है इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं। इस पर हम जैसे ही क्लिक करेंगे इस स्कूल में जितने भी स्टूडेंट होंगे और वो अपने फॉर्म को फाइनल सबमिट कर दिए होंगे और उस स्टूडेंट का इस लिस्ट में नाम होगा तो उस सभी का नाम यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। तो जैसा कि यहाँ पर अभी आप देख सकते हैं हमारे सामने ये लिस्ट ओपन हो चुका है और यहाँ पर आप देखेंगे तो सबसे पहले सीरियल नंबर दिया गया है, उसके बाद यहाँ पर स्टूडेंट का नाम दिया हुआ है और यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर दिया है और उसके बाद यहाँ पर अकाउंट नंबर दिया गया है। और यहाँ पर देखेंगे तो आईएफएससी कोड दिया गया है और उसके बाद यहाँ पर आधार नंबर दिया गया है और उसके बाद यहाँ पर मोबाइल नंबर दिया गया है और उसके बाद यहाँ पर जो है लिस्ट नंबर बताया गया है। और अब यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर पेमेंट स्टेटस बताया गया है और यहाँ पर फोर क्वेरी का ऑप्शन दिया गया है। तो जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हैं सबसे पहले सीरियल नंबर बताया गया है, उसके बाद यहाँ पर स्टूडेंट का नाम भी दिया हुआ है और उसके बाद यहाँ पर जो है स्टूडेंट का जो रजिस्ट्रेशन नंबर है वो रजिस्ट्रेशन नंबर दिया गया है। तो यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर का जो फाइव डिजिट है वो शो हो रहा है। उसके बाद यहाँ पर ईयर शो हो रहा है और यहाँ पर आप देखेंगे तो अकाउंट नंबर में अभी सब स्टूडेंट का जीरो शो कर रहा है, यानी कि आप लोगों का जो अभी अकाउंट वेरिफिकेशन है वो होना बाकी है।
जैसे ही आप लोगों का बैंक वेरिफिकेशन होगा, यहाँ पर आपके अकाउंट का फोर डिजिट लास्ट का शो होने लगेगा। उसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे तो आईएफएससी कोड में भी अभी जीरो बताया जा रहा है, तो यहाँ पर आपका आईएफएससी कोड भी बैंक वेरिफिकेशन होने के बाद ही शो होगा। और उसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे तो आधार नंबर में जो है स्टूडेंट के आधार नंबर के लास्ट का फोर डिजिट शो हो रहा है। उसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे तो स्टूडेंट का जो मोबाइल नंबर है, यानी कि जो मोबाइल नंबर आप रजिस्ट्रेशन करते समय दिए थे उस मोबाइल नंबर का यहाँ पर लास्ट फोर डिजिट शो होगा। और यहाँ पर आप देखेंगे तो लिस्ट नंबर में अभी कुछ भी नहीं बताया गया है। और उसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे तो पेमेंट स्टेटस में सभी स्टूडेंट का रेडी फॉर पेमेंट शो कर रहा है। और दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे तो एक ऑप्शन आपको रेड कलर में हाईलाइट किया गया है, किसी भी प्रकार की समस्या के लिए यहाँ क्लिक करें। तो यानी कि अगर आप इस लिस्ट में अपना नाम चेक करते हैं और मान लीजिए अगर आपका रजिस्ट्रेशन नंबर गलत है या फिर आपका आधार नंबर गलत है या फिर आपका मोबाइल नंबर का जो लास्ट का फोर डिजिट शो कर रहा है ये आपका गलत है, तो उसके लिए जो है आप इस लिंक पर क्लिक करके अपना समस्या बता सकते हैं। तो दोस्तों इस प्रकार से आप इस लिस्ट को चेक कर सकते हैं। और यहाँ पर आप देखेंगे तो जिस भी स्कूल का नाम आप सेलेक्ट करके सर्च करेंगे उस स्कूल में जितने भी स्टूडेंट होंगे और उस स्टूडेंट का पेमेंट स्टेटस में रेडी फॉर पेमेंट हो गया होगा, यानी कि उस स्कूल के जितने भी स्टूडेंट है वो अपने फॉर्म को फाइनल सबमिट कर दिए होंगे, तो उस सभी स्टूडेंट का यहाँ पर आपको नाम देखने को मिल जाएगा। और अब आप इस लिस्ट में अपना नाम कैसे चेक करेंगे, क्योंकि देखेंगे तो यहाँ पर बहुत सारे स्टूडेंट का नाम दिया गया है एक ही लिस्ट में। तो यहाँ पर आपको अपना नाम चेक करने के लिए सबसे पहले यहाँ पर आपको अपना नाम खोजना होगा। और यहाँ पर आप देखेंगे तो एक ही नाम से दो तीन स्टूडेंट रहता है, तो ऐसे में आपको अपना नाम पता करने के लिए जो है सबसे पहले यहाँ पर जो रजिस्ट्रेशन नंबर दिया गया है उस रजिस्ट्रेशन नंबर को मिलाना होगा। और उसके बाद यहाँ पर जो आधार नंबर दिया गया है उस आधार नंबर के लास्ट का फोर्थ डिजिट मिलाना होगा। और अगर उससे भी पता नहीं चल पाता है तो यहाँ पर जो आपका मोबाइल नंबर के लास्ट का फोर्थ डिजिट दिया गया है इस मोबाइल नंबर के लास्ट के फोर्थ डिजिट को आपको मिलाना होगा। तो इस तरह से आप मिला करके अपना नाम चेक कर सकते हैं कि ये वास्तव में हमारा ही नाम है। और दोस्तों अगर आपका इस लिस्ट में नाम आ चुका है तो आप लोगों को जो है मुख्यमंत्री बालक बालिका माध्यमिक प्रोत्साहन योजना 2023 के तहत बहुत जल्द आप लोगों का जो स्कॉलरशिप की राशि है वो दी जाएगी। जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हैं पेमेंट स्टेटस में रेडी फॉर पेमेंट बताया जा रहा है, यानी कि आपका जो डिटेल्स है वो सारा कुछ वेरीफाई हो चुका है और अब जो है आप पेमेंट के लिए एलिजिबल हो चुके हैं। तो यहाँ पर आपको थोड़ा दिन वेट करना है और उसके बाद जब बैंक वेरिफिकेशन का डेट आएगा उस डेट में आपको इस वेबसाइट पर आकर के और अपना बैंक वेरिफिकेशन करना होगा। और उसके बाद जो है तुरंत आपके बैंक अकाउंट में मुख्यमंत्री बालक बालिका माध्यमिक प्रोत्साहन योजना 2023 के द्वारा दस हजार रुपये की राशि आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर दिया जाएगा। तो दोस्तों इस प्रकार से आप यहाँ पर अपना नाम चेक कर सकते हैं। और अगर आपको किसी भी प्रकार की समस्या है तो आप इस लिंक पर क्लिक करके आप अपना समस्या दर्ज कर सकते हैं।
तो दोस्तों हमने अभी आपको मुख्यमंत्री बालक बालिका माध्यमिक प्रोत्साहन योजना 2023 का जो रेडी फॉर पेमेंट लिस्ट है उस लिस्ट में आपको अपना नाम चेक करने का कंप्लीट प्रोसेस बताए हैं। तो उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा पसंद आया होगा। और दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और इसी तरह की अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और दोस्तों अगर अभी भी आपके मन में किसी भी प्रकार का कन्फ्यूजन है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं, हम आपके कमेंट का रिप्लाई देने का पूरी कोशिश करेंगे। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। जय हिंद।